हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Welcome back to the channel. तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ सब रूम की अच्छी तरह से हमने क्लीनिंग करने वाली हूँ, तो वही मैं आज से आपके साथ शेयर करूँगी। जैसे ये बालकोनी अभी मैं कर रही हूँ, सारे अभी जो जाले वगैरह हैं सब अच्छे तरीके से निकाल रही हूँ, फिर झाड़ू वाड़ू लगाऊँगी Living room की, Bedroom की, Guestroom की, आ, जो मंदिर वाला रूम है उसकी, मतलब आज उन सब की मैं अच्छे तरीके से एक Deepcleaning सी करूँगी, पूरा अच्छी तरीके से, जितना मेरे से अच्छे तरीके से होगा। आ, क्यों करने वाली हूँ वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कर रही हूँ बालकोनी की अच्छे तरीके से क्लीनिंग कर रही हूँ, साफ़ सफाई कर रही हूँ। तो जो भी सब ऊपर जाले वगैरह थे, मैंने चेयर वगैरह पे चढ़ के जहाँ तक मेरा हाथ पहुँचता है तो मैंने वहाँ पर अच्छे तरीके से झाड़ लिए हैं जाले वगैरह सब। और अब ये जो है चेयर वगैरह अच्छे तरीके से मैं झाड़ू से ही साफ़ कर रही हूँ, मतलब ऐसे ही ऊपर ऊपरी से। और उसके बाद ये साइड में जो पड़ा हुआ है शू रैक है, क्योंकि जो हमने शू रैक जो हमारा बाहर Living room में रहता था हमने बालकोनी में रख दिया है। और अब मैं ये हटाकर अच्छे तरीके से यहाँ पर लगा रही हूँ झाड़ू पीछे से, क्योंकि ये मैं रो रो नहीं लगाती हूँ, क्या तो मैं दो दिन छोड़ के लगाती हूँ या कभी अच्छे तरीके से क्लीनिंग करती हूँ तो तब लगाती हूँ। तो ये सब मैं चेयर वगैरह और ये शू रैक वगैरह हटाकर अच्छे तरीके से लगा रही हूँ। और यहाँ पर मैं अभी आपको बस थोड़ा थोड़ा सा दिखा रही हूँ, क्योंकि ये जो मैंने पूरी अच्छे तरीके से क्लीनिंग की थी इसको सब मुझे करने में लग गया था। मतलब यहाँ की की थी, बालकोनी की की थी, Living room की की थी और Bedroom की की थी, और जो जो Guestroom है, मतलब जो एक्स्ट्रा रूम है जहाँ पे मंदिर है वहाँ की अच्छे तरीके से की थी। बट आपको वही है उसका थोड़ा थोड़ा सा एकदम जो पार्ट है वही दिखाया जा रहा है। अगर एकदम पूरा सा दिखाएंगे तो बहुत ज़्यादा देर की वैसी वीडियो बन गई थी। कम से कम कुछ हमने जैसे क्लिप रिकॉर्ड करते हैं, कुछ नहीं करते हैं और कुछ कट करनी पड़ती है क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। ये मुझे सारी क्लीनिंग अच्छे तरीके से करने में मुझे लग गए थे कम से कम चार घंटे, तो मोटा मोटा मान लो मुझे चार घंटे आराम से लग गए थे पूरी अच्छे तरीके से क्लीनिंग करने में। तो यहाँ पर मैंने बालकोनी की क्लीनिंग कर ली है, झाड़ू वगैरह सब लगा लिया है, जाले वगैरह सब झाड़ लिए हैं। तो अब मैं आ गई हूँ Living room की क्लीनिंग करने। तो सबसे पहले मैं हर रूम में पहले ये जाले वगैरह हैं तो अभी मैं सब झाड़ रही हूँ। और ये क्लीनिंग करने के लिए मैं सुबह मतलब थोड़ा जल्दी मैंने स्टार्ट कर दिया था काम। मोस्टली तो मैं ट्राई करती हूँ जल्दी उठ जाती हूँ, तो मैंने काम भी मैंने कहा जल्दी जल्दी स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि अभी जो क्रिशा है इस टाइम सोई हुई थी। और ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ ये सोलह तारीख की है, तो अभी बताऊंगी मैं क्यों अच्छे तरीके से क्लीनिंग कर रही हूँ। तो यहाँ पर भी मैं सब जहाँ तक मेरा हाथ पहुँच रहा है एकदम मैं जाले वगैरह जो भी डस्टिंग वगैरह जितना हो सकेगा सब कर रही हूँ अच्छे तरीके से।
तो ये मैं इसलिए कर रही हूँ आज आज सारे रूम की क्लीनिंग, मतलब जो 16 तारीख की ये जो वीडियो है, ये वीडियो में भी 17 को आ जाएगी। तो ये जो अच्छे तरीके से जो मैं क्लीनिंग कर रही हूँ, जो 17 तारीख को है, जो क्रिशा है उसका जन्मदिन है, वो टू इयर्स की कंप्लीट होने वाली है। तो मैंने सोचा इतना तो कुछ ज़्यादा ख़ास जन्मदिन करना नहीं है, बट मैंने सोचा 16 तारीख को अच्छे तरीके से पूरी क्लीनिंग कर लूँ, डस्टिंग अच्छे तरीके से क्लीनिंग, क्योंकि ऐसी क्लीनिंग वगैरह डेली डेली नहीं करते हैं। तो मैंने कहा सत्रह तारीख को टाइम तो नहीं मिलेगा, वही हल्का फुल्का करूँगी जो भी काम करूँगी, बट सोलह तारीख को मैंने कहा कोई नहीं, चार घंटे लग जाएंगे, पाँच घंटे लग जाएंगे। तो पहले मैं सुबह थोड़ा, इसलिए मैं थोड़ा सुबह जल्दी उठ गई थी, और भी मैंने जो थोड़े से काम है वो मैंने शूट नहीं किए, मैंने वो सब निपटाए। तो उसके बाद मैंने फटाफट ये सब क्लीनिंग वगैरह, जाले वगैरह झाड़ने के लिए अच्छे तरीके से जितना हो सका मैंने पूरी तरीके से क्लीनिंग की। जैसे अब मैं यहाँ पर जो ये ट्रॉफ़ी वगैरह रखी हैं, ये सब हैं, इनको मैं डेली डेली नहीं करती हूँ। मतलब यही है ना, हम हर चीज़ को डेली डेली क्लीन अच्छे तरीके से साफ़ सफाई नहीं कर पाते हैं। और जैसे मैंने अभी ऊपर जाले वगैरह हर मैंने अच्छे तरीके से जितना होता मैंने सब झाड़े थे, मगर आपको कुछ पार्ट ही दिखाया है। जैसे मैंने बताया मुझे क्लीनिंग करने में चार घंटे मोटे-मोटे लग ही गए थे, क्योंकि और भी काम था। मैंने तो अभी सब आपको सारे रूम की अच्छे तरीके से जो डीप क्लीनिंग है वो दिखाई है। फिर मैंने बीच में जो कपड़े वगैरह है थोड़े झाड़ू वाड़ू सब करने के बाद, क्लीनिंग वगैरह करने के बाद वो भी धोए थे, और फिर थोड़ा बाथरूम साफ़ किया था, और थोड़ा डस्टबिन वगैरह, मतलब ये ये चीज़ें काम होती रहती है। किचन में कुछ बर्तन थे मतलब वो धोए थे, वो मैंने मॉर्निंग में फटाफट धो लिए थे, मगर जो बाद में जैसे हो जाते हैं चाय वगैरह के वो सब, और भी थोड़े एक दो बर्तन और भी हो जाते हैं, तो ऐसे और भी काम एक्स्ट्रा हो ही जाते हैं। तो इसलिए कोई चीज़ें मैंने शूट करी, मतलब बनाई वीडियो, और कुछ चीज़ों को नहीं बनाई, तो इसलिए मैंने इतना बड़ा मैंने जो ज़्यादा वीडियो, पहले तो मैं सोच रही थी थोड़ी और सत्रह मिनट का तो बन ही गया था ये, तो मैंने कहा थोड़ा और बनाती हूँ, मतलब फिर मैंने काट काट के मैंने कहा सत्रह मिनट का ही सही है, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा और लंबी हो जाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ के इस रूम वाले जो Living room है यहाँ पे सब जाले वगैरह सब निकाल लिए हैं सब अच्छे तरीके से, और सब जो ऊपर से झाड़ू वाड़ू जाले निकालने के बाद उसके बाद मैं सब डस्टिंग वगैरह कर रही हूँ। तो मैंने सोफ़ा वगैरह सब अच्छे तरीके से झाड़ लिया, कॉर्नर टेबल वगैरह सब कर लिया है। और, और अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ, ये कर रही हूँ जो Bedroom है यहाँ पे अब आ गई हूँ। और क्रिशा अब उठ चुकी है, इसलिए मैं जितना सा पहले पहले मैंने बाहर का कमरे का अच्छे तरीके से बालकोनी का जो भी है सब निपटाया, और अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ।
Bedroom में जो भी ये गद्दे वगैरह हैं, इसको धूप वगैरह लगाने के लिए जो गद्दा है इतना तो अब यूज़ नहीं होता, बट रात को थोड़ा पंखा चलाते हैं तो इसलिए थोड़ा यूज़ हो जाता है। तो इसको तो मैं देखूँगी, ये तो नहीं धोया जा सकता। अब ड्राई क्लीन के लिए देखते हैं क्या करते हैं, देते हैं या नहीं देते हैं, मुझे नहीं पता। तो यहाँ पर भी मैंने सब कर लिया है। अब यहाँ पे पहले झा वो झाड़ू से ही ऊपर अच्छे तरीके से सब ऊपर जाले वगैरह फटाफट वाले क्विकली से मैं कर लूँगी फटाफट। तो उसके बाद मैं यहाँ पर जो भी डस्टिंग वगैरह है, क्योंकि जब जाले वगैरह जो भी पंखे वगैरह सब झाड़ते हैं, जो डस्टिंग है सब नीचे वगैरह गिरती है। तो जब मैं ये सब करती हूँ तो मैं ये जो चादर वगैरह है सब चेंज करती हूँ। और ये देखिए चादर उठा रही हूँ तो कुछ ना कुछ मिल ही जाता है, और क्योंकि बच्चे के साथ ही कोई भी चीज़ कहाँ पर भी मिल जाए पता नहीं चलता। तो मैंने जो तकिया वगैरह सब खोल वगैरह निकाले, कवर वगैरह, उसको मैंने भी धूप में रख दिया। जैसे पता ही है जब मैं करती हूँ तो ये सब चीज़ें मैं धूप में रख ही देती हूँ। और उसके बाद मैं फटाफट यहाँ पर कर रही हूँ अच्छे तरीके से सब चीज़ों को पोंछ रही हूँ। मैंने जैसे बताया आपको थोड़ा थोड़ा दिखाया जा रहा है, और करा तो मैंने एकदम अच्छे तरीके से था, इसलिए मुझे चार घंटे मोस्टली लग ही गए थे, आराम से चार घंटे लग ही गए थे। मैं भी ऊपर ही लगे थे, मगर मैं मोटा मोटा बता रही हूँ, तो चार घंटे लग गए थे। और अब मैं ये सोफ़े में सब जाले वाले जो भी थोड़ा बहुत गिर जाते हैं डस्टिंग वगैरह, उसको भी मैंने झाड़ लिया है। वो जो इस सोफ़े का मैंने कवर सा बना रखा है वो कर लिया है, और ये जो कारपेट है इसको भी मैंने झाड़ के रख लिया है। और जो चादर वगैरह है इसको मैं धो मशीन में रख दूँगी। मैं इसे मशीन मैंने नहीं लगा रखी, मशीन एक या दो दिन में लगाऊंगी, अठारह या उन्नीस तारीख को लगाऊंगी मैंने सोचा मशीन वगैरह। तो इसको मैंने मैं मशीन में भी डाल देती हूँ फ़िलहाल तो, क्योंकि मैं अगर सोच रही थी पहले मशीन लगाने की, बट मैंने सोचा और ज़्यादा लेट हो जाएगी, फिर ये अच्छे तरीके से काम नहीं हो पाएगा, फिर मशीन में थोड़ा टाइम लग ही जाता है। और यहाँ पर भी मैंने सब झाड़ू वगैरह लगा लिया, मतलब डस्टिंग वगैरह कर लिया है, उस साइड का झाड़ू लगा लिया है। अब ये सोफ़ा हटाकर मैं अच्छे तरीके से यहाँ पर लगा रही हूँ, मैं झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि जो जब जो झाड़ू ये चीज़ें हटा हटा के डेली डेली नहीं लगाई जाती, जब लगाते हैं तो अच्छे तरीके से लगाते हैं। और जो इनके जो कोने होते हैं, जब नीचे से साइड जो दीवार होती है, जो उनके साइड के कोने होते हैं, वहाँ पर भी जो धूल वूल वगैरह होती है, डस्टिंग वगैरह होती है, वो बैठ जाती है। तो ये देखिए कितना कूड़ा यहाँ पे तो आपको वीडियो में एकदम अच्छे तरीके से नहीं दिखता है, बट कूड़ा वूड़ा वगैरह बहुत ज़्यादा निकल जाता है। अगर ऐसे अच्छे तरीके से साफ़ सफाई करें, हर चीज़ें हटा हटा कर साफ़ सफाई करें तो बहुत ही ज़्यादा कूड़ा निकल जाता है। और फिर ये जब मैं झाड़ू लगाती हूँ, मैं जैसे एक बार तो पूरा अच्छे तरीके से लगा लिया, तो मैं दूसरी बार भी हल्का फुल्का लगाती हूँ, क्योंकि फिर ना वो डस्टिंग सी जो कूड़ा कूड़ा छोटा छोटा सा निकलता रहता है, तो उसके दूसरी बार वाला जब मैं लगाती हूँ तो मैं वो क्विकली सा लगा लेती हूँ। फिर वो मैंने उसकी वीडियो नहीं बनाई, मैंने कहा एक बार में तो इतना सारा हो गया, फिर दूसरी की भी बनाऊँगी।
और ज़्यादा लंबी हो जाएगी वीडियो। तो कुछ कुछ की तो जैसे हम वीडियो नहीं बनाते हैं, क्योंकि वही होता है ना, फ़ोन में भी मे बी यही होता है, इतनी मेमोरी नहीं होती कि इतनी देर देर तक की वीडियो बनाए, इसलिए कुछ कुछ पार्ट बनाना पड़ता है, फिर कुछ काटना पड़ता है, तो इसी वजह से। तो अब मैं इस कमरे में भी लगा रही हूँ, यहाँ पे झाड़ू लगा रही हूँ, उस कमरे का मेरा हो गया है। और ये देखिए आज मैं ये जो सोफ़े वगैरह हैं सब अच्छे तरीके से हटा हटा के सब लगा रही हूँ। देखिए क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं, वो ये बच्चों के साथ कोई भी चीज़ें कहीं पर भी मिल जाती हैं। रोज़ डेली भी झाड़ू लगाओगे कभी कुछ निकलता है, कभी कुछ निकल जाता है। तो मैं सोफ़े को हटा के अच्छे तरीके से लगाया था मैंने झाड़ू वगैरह सब कुछ। और तो देखिए ये जो वहाँ पे भी मैं सब अच्छे तरीके से कोने में जो कूड़ा वगैरह चिपक जाता है तो वो भी सब मैं अच्छे तरीके से निकाल रही थी। तो ये देखिए पूरा मैं अच्छे तरीके से यहाँ पर सब हटा हटा कर ये झाड़ू वगैरह सब लगा रही हूँ। पूरा वो वाले जो उस साइड का जो सोफ़ा है वहाँ से भी मैंने अच्छे तरीके से हटाया था, बट मैंने वो कट कर दिया, मतलब वही है कुछ दिखाया कुछ नहीं दिखाया। तो उस साइड का मेरे यहाँ पे सारा झाड़ू लग गया है। और अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पर किचन में झाड़ू लगा रही हूँ। यहाँ पर भी मैंने ज़्यादा यहाँ पे वीडियो नहीं बनाई किचन की, तो मैंने अच्छे तरीके से पहले जो सब है जाले वगैरह जितना हो सका मैंने साइड साइड के जो है अच्छे तरीके से निकाल दिए। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं चीज़ों को हटा हटा कर ये देखिए आप देख सकते हैं ये ड्रॉअर वगैरह खोल के अच्छे तरीके से यहाँ पे मैं झाड़ू लगा रही हूँ। और आज मैं लगा रही हूँ फ्रिज के पीछे भी लगा रही हूँ। नॉर्मली मैं फ्रिज के पीछे लगाती नहीं हूँ इतना बार बार हटा हटा के, तो वही है ना डेली डेली अब आप हर चीज़ को आप नहीं हटा सकते हैं। बट मैंने सोचा कि सत्रह को क्रिशा का जन्मदिन है तो सोलह को थोड़ा बहुत जितना हो सके अच्छे तरीके से मैं सफाई कर लूँ, क्योंकि सत्रह को मेरे पास इतना काम नहीं रह जाए। वही सत्रह को हल्की फुल्की सी मैं डस्टिंग वगैरह और जो हल्का फुल्का झाड़ू वगैरह है वो कर दूँगी फटाफट वाला। वो ये कुछ करना तो नहीं है इतना, बट वो ये ना कि फटाफट हो ही जाए। मंदिर वगैरह तो जाते ही हैं जब जन्मदिन वगैरह सब हो बच्चों का, तो इसलिए। और देखिए आपने देखा होगा क्रिशा भी मेरे साथ मतलब इधर उधर लगी हुई थी, ये दे दे वो दे दे, बट कोई है ना काम करते करते बच्चे भी अब कहाँ बैठते हैं, उनको भी कहाँ बैठना होता है आराम से, तो वो भी इधर से उधर जा रही थी। तो ये देखिए मैं सब कुछ इतनी अच्छे तरीके से लगा रही हूँ, मेरे से जितना हो रहा है मैं पूरा अच्छे तरीके से यहाँ पे क्लीनिंग कर रही हूँ, अच्छे तरीके से डस्टिंग क्लीनिंग झाड़ू पोछा मैंने सब कुछ ढंग से किया। और अब मैं आ गई हूँ वाले रूम में, ये जो इसको कुछ भी बोल लीजिए, मंदिर वाला रूम, गेस्ट वाला रूम, तो यहाँ पर भी मैंने सब अच्छे तरीके से जाले वगैरह पूरी पूरी चीज़ें नहीं दिखाई, बट अच्छे तरीके से झाड़े हैं। तो ये देखिए सब कुछ जाले वाले वगैरह झाड़ लिए हैं। और यहाँ पर अब मैं यहाँ पर अच्छे तरीके से चादर मैं चेंज नहीं कर रही हूँ ये वाली, क्योंकि ये मैंने कुछ ही दिन पहले जो चादर है ये सब चेंज की थी, तो इस चादर को मैं भी चेंज नहीं कर रही हूँ, तो फ़िलहाल बाद में करूँगी। तो यहाँ पर भी मैंने झाड़ रही हूँ ये टेबल वगैरह में सब हटा हटू कर।
और ये जो आप साइड में देख सकते हैं जिसमें कपड़े वगैरह पड़े हैं, वही है ना, कितना भी कुछ कर लो चीज़ें इधर से उधर फैली रहती हैं। अब बार बार कितना ये तो नहीं कि हर चीज़ हम एक एक दो दो मिनट बाद काम ही करते रहें, वही है जब अच्छे तरीके से थोड़ा करते हैं तो फिर यहाँ पर कर ही लेते हैं। ये तो कपड़े यहाँ पर पड़े हैं, कोई चीज़ वहाँ पड़ी है, या बच्चे कुछ फैला रहे हैं, हम हर चीज़ बार बार नहीं करते रहेंगे, तो कोई ना कोई चीज़ किधर ना किधर वही है ना फैली तो थोड़ा बहुत दिख ही जाता है। अब घर ही है, होटल नहीं है कि अच्छे तरीके से सब चीज़ पड़ी रहे। तो यहाँ पे देखिए अपनी तरफ से तो देखिए हर पूरा अच्छे तरीके से एफर्ट करते ही हैं कि साफ़ सुथरा रहे, बट फिर भी कहीं ना कहीं हो ही जाता है गंदा वगैरह। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर भी लगा रही हूँ, झाड़ू लगा रही हूँ, तो यहाँ पर भी मोस्टली झाड़ू लग चुकी है। तो मैं यहाँ पर क्रीशा को देख रही थी, तो क्रीशा क्या कर रही थी वो, और क्रीशा के ये नहीं कि मैं काम करती हूँ, मैंने जैसे बताया साथ साथ क्रीशा को भी देखती रहती हूँ, उसे कुछ ना कुछ देती रहती हूँ, क्योंकि एकदम इतनी ये नहीं कि हम काम करते रहें तो बच्चे भूखे वगैरह रह जाएं। तो साथ ही साथ क्रीशा का भी चलता रहता है, उसको भी देखती रहती हूँ। बार बार वीडियो में नहीं दिखाया जाता, अगर मैं जैसे क्लीनिंग के कुछ बना रही हूँ तो वहीं पर ही दिखाऊंगी बार बार, अगर साथ में उसको भी दिखाऊंगी कि ये दे रही हूँ वो दे रही हूँ, फिर वीडियो और ही ज़्यादा लंबी हो जाती है, फिर जो हम मेन वीडियो बना रहे हैं फिर वो ज़्यादा नहीं बन पाती। तो अब मेरा सारा झाड़ू डस्टिंग वगैरह झाड़ू नवाना मतलब जो भी सबका था वो मैंने सब कर लिया है। और अब मैं यहाँ पे लगाने आ गई हूँ पोछा। झाड़ू के बाद मैंने कपड़े वगैरह धोए, और अभी आपने देखा होगा यहाँ डस्टिंग में वो सॉरी डस्टबिन मैंने यहाँ पर धूप में लगा रखा है, तो डस्टबिन वगैरह धोया, थोड़ा बाथरूम वगैरह साफ़ किया, तो और भी सब काम हो ही जाते हैं एक्स्ट्रा बीच बीच में। और यहाँ पर अब मैं लगा रही हूँ पोछा लगा रही हूँ अच्छे तरीके से। और जो ये सब मैंने जो मोटा मोटा काम था सब कर लिया है। और उसके बाद जैसे टेबल वगैरह क्लीन करना, फ्रिज वगैरह क्लीन करना जो कोलिन वगैरह से करते हैं, ड्रेसिंग टेबल वगैरह करना, ये सब मैंने चादर वगैरह जैसे बिछाना है थे, और जो मैंने आपको क्रीशा के कपड़े दिखाए थे सर्दियों वाले वो सब मुझे रखने थे। ये सब मैं सारा पोछा वगैरह लगाने के बाद, नहाने के बाद, कुछ खाने के बाद ये सब काम मैंने बाद में किया था। और उसकी भी मैंने वीडियो जो हल्की फुल्की जो पूरा झाड़ू मोपिंग के बाद ये सब हल्की फुल्की सी थोड़ी जो और क्लीनिंग बच जाती है नहाने वहाने के बाद, उसका भी मैंने एक छोटा सा वीडियो बना दिया है। मैंने कहा उसका भी चलो एक छोटा सा वीडियो बना देती हूँ, बट वो आपको नेक्स्ट इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं पोछा वगैरह सब लगा रही हूँ। और क्रीशा भी है अंदर बाहर घूम रही है, मतलब एक ही जगह पे टिक नहीं रही है, कभी दिखेगी आपको कभी नहीं दिखेगी, वो भी अंदर बाहर अंदर बाहर हो रही है। तो यहाँ पे देखिए मैं टेबल हट, मैंने झाड़ू अच्छे तरह सब कर लिया था, बट क्रीशा ने बीच में मैंने क्रीशा को नमकीन वगैरह दी थी, तो जो क्रीशा है उसने थोड़ा बहुत गिरा दिया, मैंने कुछ उठा लिया था, बट मैं वो ही अच्छे तरीके से कर रही थी, तो बीच में नमकीन वगैरह लग रही थी।
तो मैं उसी को अच्छे तरीके से हटा रही थी और ये सब वास वगैरह हटा के मैंने सब पीछे से यहाँ पर मैं अब अच्छे तरीके से यहाँ पर मैं कर रही हूँ पोछा वगैरह सब मैं ऐसी कमरे में लगा लूँगी। तो यहाँ पर फाइनली सारा काम हो चुका है और अब मैं जो चीज़ें हैं सब अपनी अपनी जगहों पर रख रही हूँ। ये सब कुछ जो सोफ़े वगैरह के ऊपर ये जो भी होते हैं इसको मैंने ऊपर रखा हुआ था और ये पर्दे वगैरह बांधे हुए थे। मतलब जो जो चीज़ें हैं सब अपनी जगहों पे सेट कर रही हूँ और अच्छे तरीके से जितना भी हुआ सारा पूरा जो क्लीन है, Deep Cleaning ही मान लो, तो वो अच्छी तरीके से पूरी कंप्लीट हो गई है। और जैसे मैंने पंखे वगैरह भी थोड़े बहुत झाड़ू से साफ़ ऐसे ही कर दिए थे, बट वो मैंने ज़्यादा दिखाई नहीं, मैंने कहा फिर क्या दिखाने हैं। तो और यहाँ पर देखिए सब मैं जो रनर वगैरह कारपेट सब बिछा रही हूँ, फ्रिज को अपनी जगहों पर ठीक कर रही हूँ क्योंकि पोछा वगैरह लगाया था थोड़ा सूखता है। तो यहाँ पर हो गई है क्लीनिंग कंप्लीट। I hope आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा और इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।